हलो दोस्तों नवस्कार मैं हूँ ग्यान एंसिंग सिब्बू और आप देख रहे हैं अपना फेबरेट चैनल एटुजेट कांसेट लगभग लगभग सबसे जादा बिक्ति हैं जिसमें से सबसे पहले रंबर पे आती है किसान माचिस और दूसरे पे आती है चमेली माचिस तीसरे पे भी होगी चोथे पे भी होगी बहुत सारी माचिस है लेकिन दोस्तों आज हमारे पास जो प्रोडक्ट अवेलेवल है वो है चमेली तो आज हम बात करेंगे Liberty, चमेली, माचिस की Unboxing और जानते हैं इसकी wholesale price, retail price की अगर आप एक wholesaler है तो आपको ये माचिस कितने में पड़ेगी है अगर आप एक retailer है तो आपको ये माचिस कितने में पड़ेगी और माचिस में कितनी मार्जिन होती है दोस्तों ठीक है इस सारा कुछ जानेंगे तो उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप नए है पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को रेड वाली बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप हमें इंस्ट्राग्राम और फेस्बूक पर फालो करना चाहते हैं तो लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आए जानते हैं चमेली माचिस की होनसेल रिटेल प्राइज और बॉक्स तो दोस्तों कुछ इस तरीके का ये माचिस बॉक्स आता है देख सकते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको चमेली देखना मिल जाएगा और इसे हम सबसे पहले सीधा कर देते हैं थोड़ा और देख सकते हैं चमेली, सेप्टी, माचिस और बात करें यार इसकी तो देख सकते हैं ये कहां कोविल पटी और 600 box of the box of 35 sticks मतलब दोस्तों इसमें 600 box है अंदर इसमें और एक box में 35 sticks आपको मिल जाएगे ठीक है तो यार इसे 600 box होता कहते हैं तो इसे खोलना बहुत जरूरी है तो सबसे पहले हम इसे खोलते हैं तो इसकी packing यार बहुत ही खुबसूरत बनाते हैं देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके का कुछ इस तरीके का packing होता है काफी मजबूत और काफी अलग packing होती है इसी तरीके का packing जो होता है वो किसान माचिस का भी आता है दोस्तों तो इसका जो एक पीस है आप देख सकते हैं तो इस तरीके का packing रहता है इस तरीके का देख सकते हैं दो चार चार आठ दस यानि दस पीस का packing है और इसमें च्छा बंडल है यानि कि आपका देख सकते हैं दो तीन चार और पांच छे एक तो तीन चार पांच छे और 100 रुपए इसकी MRP पढ़ती है एक बंडल की और पूरे का 600 रुपए हो जाएगा MRP की अगर बात करें लेकिन दोस्तों इसकी होलसेल की अगर हम बात करते हैं तो होलसेल में यह आपको पढ़ जाता है 430 रुपए का 430 रुपए का एक होलसेलर को पढ़ता है जिस तरीके स मैं आपको कल्कुलेट करके भी बता देता हूँ तो इसमें 6 बंडल है जैनी एक बंडल आपको 71 रुपए 66 पैसे आपको पढ़ जाता है 1 बंडल यानि 10 बाक्स ठीक है अब इसमें 10 बाक्स है तो इसको भी हम 10 से करते हैं तो देखते हैं 7 रुपया 16 पैसा आपका एक बॉक्स जो एक बॉक्स है ये आपको 7 रुपया 16 पैसा पड़ जाता है तो यार होल सेलर आपको 71 रुपया और आप इसे आराम से 75 रुपया में सेल कर सकते हैं यानि कि रिटेलर को आराम से एक पूरे कार्टून में 25 रुपए बच जाता है दोस्तों ठीक है तो यार बहुत ज़्यादा मार्जी नहीं है मार्जी जैसे प्रोड़क्ट का लेकिन फिर भी क्योंकि अभी भी सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है गाउं देहातों में अभी भी कही न कहीं इसका उपियोग जरूर होता है द अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और अगर आप हमें इस्टाग्राम और फेस्बूक पर फॉलो करना चाहते हैं तो लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फिर बिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार